मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
यूपी में फिर झूमकर बरसेंगे बादल, जाने आज के मौसम का हाल। आपको बता दें, मौसम विभाग के मुताबिक पूर्वी उत्तर प्रदेश में एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन और आकाशीय चमक होने की संभावना है। पूर्वी यूपी में एक या दो स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है। उत्तर प्रदेश में पिछले कई दिनों से कुछ स्थानों पर बारिश देखने को मिल रही है, लेकिन जल्द ही मौसम में फिर बदलाव होने वाला है। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य में एक बार फिर बारिश का सिलसिला शुरू होने वाला है। इस दौरान पूरे प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं आज पश्चिमी यूपी के कुछ स्थानों और पूर्वी यूपी के अनेक स्थानों पर बारिश और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की भी संभावना है। इन जनपदों में बारिश का अलर्ट मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटों में बांदा, चित्रकूट, कौसाम्बी, मिर्जापुर और सोनभद्र के आसपास के क्षेत्रों में मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं अमेठी, बांदा, चंदौली, आजमगढ़, फतेहपुर, गाजीपुर, जौनपुर, कौसाम्बी, मऊ, मिर्जापुर, प्रतापगढ़, प्रयागराज, रायबरेली, संत रविदास नगर, सोनभद्र, सुल्तानपुर, वाराणसी में गरज चमक के साथ बिजली गिरने की भी संभावना है। वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ एक स्थानों पर बारिश हो सकती है। इसके बाद प्रदेश के सभी जनपदों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। अगले 48 घंटे में मध्य प्रदेश के मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। नए सिस्टम के सक्रिय होते ही प्रदेश में अच्छी बारिश का दौर शुरू होने की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार दो नए सिस्टम सक्रिय होने जा रहे हैं, जिसके प्रभाव से पूर्वी हिस्से में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है और कहीं-कहीं झमाझम बारिश होने की आशंका है। इधर जम्मू कश्मीर में भी पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय है, जिससे अरब सागर में नमी आने के संकेत हैं। वहीं पश्चिमी मध्य प्रदेश में चक्रवातीय घेरा बन गया है, इससे 48 घंटे बाद अच्छी बारिश होने की उम्मीद है। मध्य प्रदेश में पिछले बीते तेरह घंटे में लगातार बारिश का ब्रेक कल से हटने वाला है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में साइक्लोन सर्कुलेशन बन रहा है, इससे मध्य प्रदेश के कई जिलों में तेज बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। मौसम विभाग का अनुमान है कि इस नए सिस्टम से मप्र के पूर्वी हिस्सों में तेज बारिश हो सकती है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में तेज बारिश नहीं हुई है। बारिश नहीं होने की वजह से मध्य प्रदेश के बारिश का आंकड़ा थमसा गया है, लेकिन अब बारिश के दो नए सिस्टम एक्टिव होने की वजह से कल यानी मध्य प्रदेश में तेज बारिश होने का दौर शुरू हो जाएगा। मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से में बारिश के आसार हैं। मिलते हैं इसी प्रकार की अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।